Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई बहुत ही easy और सिंपल, बहुत ही झटपट से बनने वाले स्नैक्स की रेसिपी, जो कि है scammer toast की रेसिपी। तो मेरा अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए हाफ़ कप suji ले ली है और इसके बाद मैंने लिया है वन फोर्थ cup curd है ये, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़रूरी नहीं है आप फ्रेश curd ही लें, इसके लिए कैसा भी आप ले सकते हैं। और इसको ये देखिए मैंने suji में अच्छे से मिक्स कर दिया। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे जिससे कि इसका एक प्रॉपर बैटर तैयार हो जाए। और इसे इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में मिलाकर अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसको 10 टू 15 मिनट्स रेस्ट के लिए रख देंगे। अब देखिए 10 टू 15 मिनट्स हो गए हैं, suji भी हमारी फूल गई है। और अब इसमें हम मसाले मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून salt है, उसके बाद ये half teaspoon black pepper powder है और ये one four teaspoon chilli flakes हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्च अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ये वन पिंच के जितनी baking soda है। इसको डालने के बाद इस पर एक स्पून पानी डाल के इसको एक्टिवेट कर लेंगे। और इसके बाद हम इसको एक ही डायरेक्शन में दो से तीन मिनट के लिए चलाएँगे, जिससे इसमें एयर फिल हो जाएगी। तो जब हमारे टोस्ट बहुत सॉफ्ट और बहुत स्पंजी बनेंगे। तो ये देखिए इसमें एयर फिल हो गई है। और अब इसमें इसमें मैं वेजीज मिक्स करूँगी। तो ये capsicum है महीन कटी हुई, ये carrot है। आप अपनी पसंद की कोई भी सीजनेबल वेजीज इसमें ऐड कर सकते हैं। ये onion है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा chopped धनिया और ये green chilli है महीन चॉप की हुई। इन सबको डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इनको। और अब इधर देखिए मैंने ये दो bread की स्लाइसेस ले ली हैं और बस कुछ नहीं करना है हमें, वो जो हमने बैटर बनाया है इसको हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे bread की स्लाइस के ऊपर। उधर मैंने एक तवा या पैन कुछ भी आप ले सकते हैं, तो उसको मैंने प्री हीट होने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए हमारी bread की स्लाइसेस भी रेडी हैं। इधर मैंने तवा प्री हीट के लिए रख दिया था, पैन सॉरी, आप तवा भी ले सकते हैं। इस पर मैंने वन टीस्पून oil डाला है। इसको हम चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे।
और स्प्रेड करने के बाद हम इसको इस पर scammer toast को सेकेंगे। लेकिन आप तवा या पैन जो भी लें नॉन स्टिक ही लीजिएगा। नहीं तो जब हम पीछे से पलट के उसको सेकेंगे तो suji उसमें चिपक सकती है लोहे वाले तवे में। तो ये देखिए, एक तरफ़ से दो तीन, दो से तीन मिनट हमने सेका है इसको और bread हमारी सिक चुकी है। अब हम इसको पलट देंगे केयरफुली और अगेन इसको हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। और वन टीस्पून oil मैं फिर से इसमें ऐड कर रही हूँ पीछे से, क्योंकि suji अच्छे से सिक जाए इसके लिए। और इसको हम लिड लगा के दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर सिकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारी bread काफ़ी अच्छी कलर आ गया है इसमें। और देखिए suji भी हमारी सिक चुकी है, आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसमें कलर आया है और बहुत ही प्यारा इसमें टेक्सचर इसका आया है। और खाने में भी ये बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही सिंपल एंड easy रेसिपी है ये और आपके शाम के स्नैक्स के लिए परफेक्ट रेसिपी है। तो ये देखिए कितने अच्छे से सिक गई है, काफ़ी क्रंची हो गई है ये, क्रिस्प, काफ़ी क्रिस्प इसमें आ गया है। तो इसको हम बीच में से ऐसे कट कर देंगे, आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं अपनी पसंद की। तो इसको, इसके बाद में ये देखिए कितना प्यारा इसका कलर और टेक्सचर आया है, बहुत क्रिस्पी ये बने हैं। इसके बाद मैं ऊपर से इसमें ये पनीर ग्रेट करके डाल रही हूँ। आप चाहें तो अपनी पसंद की और भी कोई टॉपिंग्स इस पर ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए रेडी है हमारे scammer toast, जो कि आपके शाम के इवनिंग के स्नैक्स के लिए एक परफेक्ट रेसिपी है। तो ये आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए और आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.